Drishti IAS के Audio Article प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आज का Audio Article The Hindu में प्रकाशित open acreage the new hydrocarbon policy open exploration और The Financial Express में छपे लेख new hydrocarbon licensing policy government expects no fireworks के सम्मिलित सारांश पर आधारित है। यह Audio Article सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र तीन के अर्थव्यवस्था खंड से जुड़ा हुआ है। तो आइए लेख की शुरुआत करें। नई हाइड्रोकार्बन नीति की आवश्यकता और विशेषता। भारत ने नई हाइड्रोकार्बन खोज लाइसेंस नीति की घोषणा की है। यह नीति परंपरागत और गैर परंपरागत गैस और तेल की खोज के लिए एकल लाइसेंस की पेशकश करती है। हाइड्रोकार्बन एक्सप्लोरेशन लाइसेंसिंग पॉलिसी, यानी एच नाम की यह नीति निवेशकों को कच्चे तेल एवं प्राकृतिक गैस की कीमत और विपणन में आज़ादी देती है। यह भारत को व्यापार निवेशक अनुकूल गंतव्य बनाने की रणनीति का एक हिस्सा है, जो देश के तेल उत्पादन को मौजूदा 8 करोड़ टन से बढ़ाकर 2022 तक 15 करोड़ टन करेगा। नए मॉडल में सरकार उत्पादकों के साथ सूक्ष्म प्रबंधन निगरानी नहीं करेगी, बल्कि केवल आय साझा करेगी। यह खुला एवं नियमित मामला होगा। इस नीति का मकसद ऊर्जा एवं पेट्रोलियम क्षेत्र में निवेश को बढ़ाना और निवेशकों को परिचालन संबंधी लचीलापन उपलब्ध कराना है। इस प्रकार नई हाइड्रोकार्बन नीति देश की ऊर्जा उत्खनन में हो रही दिक्कतों से निपटने तथा इसे और ज्यादा आसान बनाने के लिए लाई गई है। उम्मीद है कि इससे हाइड्रोकार्बन की खोज और ऊर्जा जरूरतों को पूरा करने में मदद मिलेगी तथा आर्थिक मुनाफा भी बढ़ेगा। इसलिए यह सवाल उठना लाजमी है कि आखिर वह कौन सी आवश्यकता थी जिसने नई हाइड्रोकार्बन नीति लाने पर सरकार को मजबूर किया तथा इस नई हाइड्रोकार्बन नीति के उद्देश्य, लक्ष्य और विशेषताएं क्या हैं। हाइड्रोकार्बन कार्बनिक यौगिक होते हैं। यह हाइड्रोजन और कार्बन के परमाणुओं से मिलकर बने होते हैं। इनका मुख्य स्रोत भूतैल है। प्राकृतिक गैस में भी केवल हाइड्रोकार्बन पाए जाते हैं। पेट्रोल, डीजल, केरोसिन, नेफ्था, सीएनजी आदि हाइड्रोकार्बन से ही बनता है। हाइड्रोकार्बन दो प्रकार के होते हैं, संतृप्त तथा असंतृप्त। यदि हम बात करें हाइड्रोकार्बन की खोज के संदर्भ में तो यह जानना महत्वपूर्ण है कि हाइड्रोकार्बन गैस कोयला क्षेत्र, पेट्रोलियम तेल क्षेत्र और प्राकृतिक गैस तल के ऊपरी भाग पर इकट्ठा होते हैं। इसका एनालिटिकल पॉइंट का पता लगाने के लिए आसपास के कूपों के ताप स्थान का गुरुत्व और चुंबकत्व नापा जाता है। इसमें भूकंप लेखी या सिस्मिक यंत्र का भी उपयोग होता है। भूकंप लेखी यंत्र से जो जानकारी प्राप्त होती है, उसे भूकंपीय परावर्तन या सिस्मिक रिफ्लेक्शन कहा जाता है। इस तरीके से डायनामाइट का विस्फोट कर कृत्रिम कंपन उत्पन्न किया जाता है। विस्फोट की प्रतिध्वनि के समय से ध्वनि की दिशा के सहारे पेट्रोलियम वाले स्थल का पता लगता है।
इसमें उस स्थान की मिट्टी का सर्वेक्षण कर नीचे की मिट्टी के 10 करोड़वा भाग में हाइड्रोकार्बन की मात्रा निर्धारित कर आकलन किया जाता है। चूँकि हर एक देश अपनी ऊर्जा जरूरतों को पूरा करने के लिए हाइड्रोकार्बन जैसे स्रोतों पर निर्भर करता है, इसलिए हाइड्रोकार्बन की घरेलू खोज पर सरकार ज़्यादा ध्यान देती है। इस संदर्भ में सरकार को कुछ नीतियाँ बनाने की आवश्यकता होती है ताकि देशी विदेशी कंपनियाँ इस प्राकृतिक संसाधन का उचित अनुसंधान और निष्कासन कर सकें और वह लोगों के हित में काम आ सके। इस आलोक में यदि नई हाइड्रोकार्बन नीति की आवश्यकता पर ध्यान दें तो कई बातें उभर कर सामने आती हैं। जैसे, पहला, पुरानी नीति की अक्षमता ने नई नीति की ज़रूरत पैदा की। सरकार ने 1999 में हाइड्रोकार्बन के लिए नेल्प या नई उत्खनन लाइसेंसिंग नीति का आरंभ किया। हाइड्रोकार्बन महानिदेशालय या डीजीएच की नोडल एजेंसी के रूप में नेल्प को हाइड्रोकार्बन के अन्वेषण और उत्पादन में सार्वजनिक तथा निजी क्षेत्र की कंपनियों को समान अवसर प्रदान करने के लिए तैयार किया गया था। नेल्प का परिचालन खुली वैश्विक प्रतिस्पर्धी बोली के माध्यम से सार्वजनिक और निजी कंपनियों को पेशकश किए जाने के साथ साथ प्रारंभ हुआ था। लेकिन इन 18 वर्षों में नेल्प के नौ से ज़्यादा दौर संपन्न होने के बावजूद नेल्प अपेक्षित परिणाम हासिल नहीं कर पाया। नेल्प की खामियों को सुधारने की दृष्टि से नवगठित सरकार इस नीति में संशोधन करने पर विचार कर रही थी, जिसका परिणाम है यह नई हाइड्रोकार्बन नीति, यानी नेल्प की विफलता ने हेल्प की आवश्यकता पैदा की। दूसरी बात, भारत की सागरीय संभावना से लाभ लेने के लिए हेल्प जैसी पॉलिसी की ज़रूरत है। भारत के तलछटी बेसिन 31.4 लाख वर्ग किलोमीटर से अधिक क्षेत्र में फैले हुए हैं। इसमें से 17.9 लाख वर्ग किलोमीटर धरती पर और उथले अपतटीय क्षेत्र में है, जबकि 13.5 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र गहरे पानी में है। इन ब्लॉकों की बहुत बड़ी संख्या खोज के अभाव में पड़ी हुई है। यह कहना गलत नहीं होगा कि भारत अभी भी अपने महत्वपूर्ण सागरीय प्रतिफल की प्रतीक्षा कर रहा है, इसलिए भारत सरकार ने हेल्प जैसी नई नीति को अपनाया। तीसरी बात यह है कि भारत को ऊर्जा युक्त बनाने की लालसा ने नई नीति अपनाने को बाध्य किया। तेल और गैस स्पष्ट रूप से भारत के ऊर्जा क्षेत्र के स्तंभ हैं। भारत को ऊर्जा आत्मनिर्भरता अर्जित करने के लिए सरकार को संतुलन साधना ज़रूरी था। अतः ऐसे नीतिगत ढांचे की ज़रूरत थी जो निवेशकों के साथ ही अन्य हितधारकों को भी लाभान्वित कर सके। ऐसे भी भारत के अन्वेषण नहीं किए गए क्षेत्रों में ज़बरदस्त संभावनाएँ निहित हैं। इसलिए देश को केवल एक प्रभावी नीति की आवश्यकता थी, जिसे भारत सरकार ने हेल्प के रूप में अपनाया। चौथी बात यह कि अक्सर ऐसा देखा जाता है कि कोल ब्लॉक्स या गैस बेसिन के आवंटन में धांधली होती है।
पिछले दिनों भी कई कोल ब्लॉक्स के लाइसेंस को सुप्रीम कोर्ट द्वारा रद्द कर दिया गया और सरकार को एक पारदर्शी और समीचीन नीति की ताकीद की गई। इसलिए उत्खनन के लिए लाइसेंस की सही और पारदर्शी नीति की आवश्यकता ने नई हाइड्रोकार्बन नीति लाने को मजबूर किया। नई हाइड्रोकार्बन नीति की जरूरतों को समझने के बाद यदि बात करें नई हाइड्रोकार्बन नीति क्या है, दरअसल यह हाइड्रोकार्बन के उत्खनन और उसे लाइसेंस देने के लिए एक प्रक्रिया संबंधी विधि है। यह वही दस्तावेज है जिसके तहत नए क्षेत्रों में हाइड्रोकार्बन के उत्खनन के लिए सरकार अब लाइसेंस जारी करेगी। ऐसा नहीं है कि पहले इस प्रकार के लाइसेंस नहीं जारी किए जाते थे या उत्खनन नहीं होता था। पहले भी इस संदर्भ में नियम थे जिसे नेल्प कहते थे, लेकिन अब जिस प्रक्रिया विधि को लिपिबद्ध किया गया है उसे ओल्प या ओपन एक्रिएज लाइसेंसिंग पॉलिसी कहते हैं। यह नेल्प से अलग है। ओल्प सरकार की हाइड्रोकार्बन नीति का एक हिस्सा है जो सरकार की औपचारिक बोली का इंतजार किए बिना कंपनियों को तेल गैस ब्लॉकों के चयन की आज़ादी देती है। इसमें कंपनियां जब ब्लॉक्स को खुद पसंद कर आवेदन देती हैं तब सरकार उस पर बोली लगाने की अनुमति प्रदान करती है। देखा जाए तो ओल्प भारत के हाइड्रोकार्बन अन्वेषण और उत्पादन इतिहास का सबसे बड़ा मौलिक बदलाव है। यह नीति भारत सरकार की प्रशासनिक और नियामक बोझ को कम करने के लिए कमिटेड है। इससे व्यापार में आसानी होगी। निवेश को प्रोत्साहित करने के लिए इसमें एकल लाइसेंस देना, तेल उपकर हटाना तथा रॉयल्टी की दरें कम करने जैसे प्रावधान हैं। कुल मिलाकर ओल्प पूर्व के नेल्प से आगे बढ़ा हुआ कदम है जो कि हाइड्रोकार्बन नीति की सफलता में सहायक साबित होगा। अब यदि बात करें नई हाइड्रोकार्बन नीति की विशेषताओं की तो कई बातें उभर कर सामने आती हैं, जैसे हाइड्रोकार्बन के सभी स्वरूपों के उत्खनन एवं उत्पादन के लिए एक समान लाइसेंस, खुली रकबा नीति, राजस्व भागीदारी वाले मॉडल के संचालन में आसानी, उत्पादित कच्चे तेल और प्राकृतिक गैस के लिए बिक्री व मूल्य निर्धारण संबंधी आज़ादी। कयास लगाया जा रहा है कि इस निर्णय से तेल एवं गैस का घरेलू उत्पादन बढ़ेगा, इस क्षेत्र में व्यापक निवेश आएगा और बड़ी संख्या में रोजगार के अवसर सृजित होंगे। इस नीति का उद्देश्य पारदर्शिता बढ़ाना और प्रशासकीय विवेकाधिकार में कमी लाना है। एक समान लाइसेंस से ठेकेदार के लिए परंपरागत के साथ साथ गैर परंपरागत तेल एवं गैस संसाधनों का भी उत्खनन करना संभव हो जाएगा, जिनमें सीबीएम यानी coal bed methane, shale gas, tight gas और गैस हाइड्रेट्स शामिल हैं। खुली रकबा नीति की अवधारणा से एक्सप्लोरेशन एंड प्रोडक्शन यानी ई एंड पी कंपनियों के लिए नामित क्षेत्र से ब्लॉकों का चयन करना संभव हो पाएगा। नई हाइड्रोकार्बन नीति में राजस्व प्राप्ति के लिए भी व्यावहारिक और सुनिश्चित प्रक्रिया को अपनाया गया है। पहले अनुबंध मुनाफे में हिस्सेदारी वाली अवधारणा पर आधारित होते थे।
इसके तहत लागत की वसूली के बाद सरकार और ठेकेदार के बीच मुनाफे की हिस्सेदारी तय की जाती थी। मुनाफा हिस्सेदारी वाली विधि में सरकार के लिए निजी सहभागियों के लागत ब्यौरे की जांच करना आवश्यक हो गया था। इसमें काफी देरी होने लगी और अनेक विवाद भी उभर कर सामने आए, इसलिए अब इसे पलट दिया गया है। नई व्यवस्था में सरकार का इससे कोई वास्ता नहीं रहेगा कि कितनी लागत आई है, बल्कि सरकार को एक निश्चित राशि या उससे ज्यादा मिलनी तय है। इतना ही नहीं, सरकार को तेल, गैस इत्यादि की बिक्री से प्राप्त सकल राजस्व का एक हिस्सा प्राप्त होगा। यह कारोबार में सुगमता लाने की सरकारी नीति के अनुरूप है। यहाँ गौरतलब है कि कारोबारी सुगमता के वास्ते ही भारत सरकार ने पेट्रोलियम को जीएसटी से बाहर रखा है। अब तटीय क्षेत्रों में उत्खनन एवं उत्पादन के जोखिम को देखते हुए यहाँ अपेक्षाकृत कम रॉयल्टी की दरें तय की गई हैं। यह नेल्प से कम है। रॉयल्टी दरों की एक वर्गीकृत प्रणाली शुरू की गई है। इसके तहत रॉयल्टी दरें उथले पानी में उत्खनन के लिए ज्यादा तय की गई हैं, जबकि गहरे पानी में अपेक्षाकृत कम तय की गई हैं। इसके साथ ही अंदरूनी या ऑनलैंड क्षेत्रों के लिए रॉयल्टी दर को अपरिवर्तित रखा गया है, ताकि राज्य सरकारों को मिलने वाला राजस्व प्रभावित न हो। एनईएलपी यानी नेल्प की तर्ज पर ही नई नीति के तहत भी अनुबंध पर दिए जाने वाले ब्लॉकों पर उपकर और आयात शुल्क नहीं लगाए जाएंगे। इन ब्लॉकों में उत्पादित होने वाले कच्चे तेल और प्राकृतिक गैस के लिए बिक्री संबंधी आज़ादी भी इस नीति में दी गई है। यह मिनिमम गवर्नमेंट और मैक्सिमम गवर्नेंस से जुड़ी सरकारी नीति के अनुरूप है। इस तरह यही कहना समीचीन लगता है कि नई हाइड्रोकार्बन नीति जीवाश्म ईंधन के मामले में मील का पत्थर साबित होगी। यह भारत की ऊर्जा आयात निर्भरता को कम करने और ऊर्जा सुरक्षा की खोज करने की दिशा में लंबा रास्ता तय करेगी। आइए अब नोट करते हैं इस आर्टिकल से जुड़ा हुआ सवाल। सवाल है, नई हाइड्रोकार्बन नीति क्या है और इसकी आवश्यकता क्यों पड़ी? स्पष्ट कीजिए। ओल्प नेल्प की तुलना में बढ़ा हुआ कदम है, समीक्षा कीजिए।